यो गाइज वाट्स अप तो कैसे हैं आप लोग बहुत बुरे हैं हम लोग सो फ्रेंट्स आज का ये वीडियो बहुत ही जबरदस्त होने वाला है क्योंकि आज आपका भाई कमलेस आपके लिए लाया है दस ऐसे बहतरी ड्रैगन बॉल जी गेम्स जो कि बिलकुली फाडू हो होने वाले हैं और जिनने नहीं पता या जो लोग एलियंस है बेसिकली प्रित्विक के तो नहीं लगते तो मगर तो मैं नहीं पता कि ड्रैगन बॉल जी एक एनिमे है जो कि जैपैन में 1989 में रिल्यूज हुई थी और हाँ ये मेरी फॉर्स एनिमे ही है जो मैंने बच्पन म द्रैगन बॉल जी इन हिंदी तो मैं कहना चाहूंगा कि अगर आप ने भी मेरी तरह ड्रैगन बॉल जी टीवी पे देखी है तो कमेंट करके जरूर बताना देखो मैंने ड्रैगन बॉल जी कभी देखी नहीं वाट और लेट्स गेट बाट कर रहे हैं दस ऐसे बहुत ही ज आता है वह है ड्रैगन बॉल बैटल आवर इसके नाम पर जाना यहां बिल्कुली गलत होगा तो इसके नाम में वैसे तो बैटल है बट इस गेम में आपको कोई भी बैटल या स्टोरी मोड देखने को नहीं मिलने वाला है बस आप इस गेम में इधर उधर घूम सकते हो ग्राफिक गेम अपने फोन में देखने को मिले अब हमारी लिस्ट में नेक्स्ट गेम जो निकल कर आता है वो है बर्स टू पावर नव यह भी एक ऑफलाइन गेम है और इसका साइज है अराउंड 600 MB इस गेम में आपको गूकू जैसा यह एक करक्टर देखने को मिल और सबसे बढ़िया बात अब इस गेम को कंट्रोलर या गेमपैड लगा कर भी खेल सकते हो नव मूविंग आउन टो नेक्स गेम जो कि है लेजन्ड फाइटर नव यह एक ऑफलाइन गेम है और इसका साइज है जस 37 MB और इस यह एक 2D फाइटिंग गेम होने वाला है जहा साउंट्रेक आपको वन पीस का देखने को मिलेगा जो कि I think वियर्ड भी है और बहुत ही ऑसम भी है नव मूविंग आउन टो दे नेक्स गेम जो कि है ड्राइगन बॉल टैब बैटल अब यह भी यह एक बहुत ही बैटरी इन ड्राइगन बॉल गेम होने वाला है जो कि साल गेम में आपको fight करने के लिए तरह तरह के characters मिल जाते हैं जहां आप screen पर tap tap करके काफी तरह के moves and combos perform कर सकते हो और enemies को मार सकते हो तो overall यह गेम भी काफी must होने वाला है और क्योंकि यह गेम भी पुराना है तो आप इसे अपने पुराने से पुराने potato मोबाइल में भी चला सक and अब तक कि सबसे कच्रा मूवी में से एक थी वो Dragon Ball के उपर बट surprisingly यह गेम उसके opposite काफी must होने वाला है जहांकि story के शरुआत में आपको Grandpa Gohan से बिढ़ना होता है और उसके बाद Mia and so on और बात करूँ इस गेम के combat system की तो मुझे तो वो काफी सही लगा बाके तो आप लोग देख लेना और हां कमेंट करके जरूर बताना कि इनमें से आपका फेवरेट Dragon Ball गेम कौन सा है तो चलते हैं अब हमारे next गेम के तरफ जो कि है Dragon Ball Z शेन बूडो का है नो फ्रेंट्स ये गेम भी लिस्ट के बाकी गेमों से काफी बहतरीन होने वाला है क्योंकि इस गेम के graphics and gameplay इस लिए तो जबरदस्त है ही साथी साथ इस गेम का story mode भी है काफी मस्त होने वाला है और इस गेम में आप different characters भी choose कर सकते हो और सेयन या फिर सूपर सेयन में भी transform हो सकते हो जो कि मेरे एसाब से तो एक काफी बढ़िया plus point एस गेम को खेलने के लिए अब हमारी लिस्ट में जो गेम निकल कर आता है वो है Dragon Ball Z 10 Kaichi Team Versus and हाँ I know कि गेम का नाम काफी बड़ा है बट नाम से क्या ही फरक पड़ता है यार गेम अच्छा होना चीए and आप इस गेम के अगर बात करें तो इस गेम में भी आपको बाकी गेमों की तरह ही लड़ाई करनी होगी बस फरक इतना सा है कि इसमें आप टीम बना कर भी लड़ाई कर सकते हो और हाँ इस गेम में आपको variety of Dragon Ball characters भी मिल जाएंगे देखने को जैसे कि Goku, Gohan, Frieza, Vegeta और भी पता नहीं कितने सारे इसके अंदर भरे पड़े है and characters की बाद भी अगर चली रही है तो लगे हाथ में इसके बारे में भी बोल देता हूँ कि comment करके ज़रूर बताना कि आपका favorite Dragon Ball character कौन सा है वैसे मुझे तो बुलमा ही पसंद है बच्पन से नाव मूव करते हैं लिस्ट के next game के तरफ जो की है Legend Warrior Transformation यह यह एक बिल्कुली latest online Dragon Ball Z game होने वाला है जिसका size है around 400 MB and basically यह tactical strategy game होगा जहां आप team बना के enemies का सफाया कर सकते हो और इसमें आपको story mode के साथ ही high quality की cutscenes भी देखने को मिल जाते हैं जो कि आखों से देखने पर काफी ही बढ़िया लगते हैं लेकिन हाँ एक बात का ध्यान रखना कि यह game तो आप मुफ्त में खेल सकते हो पड़ इस game के अंदर कुछ in game items ऐसे हैं जिनें आपको original पैसे देखे के खरीदना पड़ेगा तो उसका आप देख लेना क्या करना है आपको अब हम बढ़ते हैं लिस्ट के second number game की तरफ जो की है ड्रागन बॉल जी शिन बूडो का है another road इस game का नाम सुनकर और देखकर तो आपको पता लगी गया होगा कि ये game actually में हमारे previously listed ड्रागन बॉल शिन बूडो काई का ही एक sequel होने वाला है जिसमें आपको पहले से भी जादा awesome characters, scales and abilities देखने को मिल जाती है और हाँ game की story भी पिछले वाले part के आगे से ही continue होती है और सबसे बड़ी बात कि ये game भी free है जिसे आप offline भी खेल सकते हो आखिरकार हम पहुचे गए हैं अपने list के final game के तरफ पर उससे पहले as usual today's gaming question जो की अरे यार क्या था? आरे राजू, आज का gaming question क्या था? अब रसोडे में कौन था? अब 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 पागल ये वाला नहीं चल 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 मैं बता देता हूँ sorry guys, राजू भी ना कभी-कभी हद कर देता है इसको तुम्हाँ बात में देखूँगा ख्यार वो सब चोड़ो आज के gaming question में आपको बताना है कि what is the full form of COD और हाँ इस COD को आफ cash on delivery मत समझ लेना इतना hint अगर मुझे कोई exam papers में दे देना तो मैं top कर जाऊं भाई so as usual सबसे fast answer देने वाले लड़के या लड़की को मिलेगा हमारी next वीडियो में एक अच्छा सा प्यारा सा shout out तो जल्दी से जल्दी आपका answer comment section में type कर दो और मैं बढ़ता हूँ आज के final game की तरफ जो की है none other than legendary Dragon Ball Legends नाव ये game भी यहाँ Dragon Balls जी anime पर ही based होने वाला है and basically या Dragon Ball नामे game का तो Dragon Ball anime पर ही based होगा न इस game में unfortunately manual controls नहीं है मतलब आपको screen पर tap tap करके ही enemies का सफाय करना होगा लेकिन एक good news है और वो ये है कि game में आपको Goku का signature move यानि की कामे हामे हाँ and spirit bomb देखने को मिल जाएगा and हाँ अब कई बंदे कहते हैं कि इस game में ultra instinct भी है लेकिन मुझे तो कभी दिखी नहीं और मैंने कभी try भी नहीं किया अब तक पर अगर ऐसा कुछ आपको मिलता है तो आप हमें comment करके जरूर बता सकते हो और हाँ आपको कह लगता है कि कौन सा anime character जादा powerful है Goku या Saitama comment करके जरूर बताना So guys आज के लिए बस इतना ही and हाँ I know इससे पहले कि तुम लोग point out करो मैं कहना चाहूँगा कि हमने काफी सारे games यहां miss कर दिये हैं Dragon Ball से related लेकिन अगर आप इस video पे 9000 से जादा likes करा देते हो तो हम इसका second part भी जरूर बनाएंगे इस लिए जल्दी से जल्दी likes कोटा पूरा कर दो और मैं जाता हूँ राजू की ख़बर लेने राजू इधरा देख तेरा भाई तेरले कौन सी मूवी लेकिया है आजा साथ में बैठके देखते हैं Dragon Ball Evolution कर देखा जारा यार नहीं देखा जारा